हेलो दोस्तों, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. दोस्तों, मोहम्मदन लॉ की इस सीरीज में आज हम आ गए हैं लेक्चर नंबर सेवन पर और डिस्कस करने वाले हैं कॉन्सेप्ट ऑफ IDDAT. IDDAT इस्लामिक लॉ का एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जहां पर हमें देखने को मिलता है कि तीन तरीके के IDDAT पीरियड बताए गए हैं। IDDAT पीरियड होता क्या है और इसको क्यों इस्लामिक लॉ में मैंडेटरी बनाया गया है, सबसे पहले इसको जानते हैं। तो इस्लामिक लॉ में अगर कोई भी महिला किस अपने पति को डाइवोर्स देती है तो उसमें यह पता लगाना कि वो महिला प्रेग्नेंट तो नहीं है और लेजिटिमेसी ऑफ चाइल्ड को डिसाइड करना, पैटर्निटी ऑफ चाइल्ड को डिसाइड करने के लिए महिला को डाइवोर्स के बाद, अपने पति की डेथ के बाद या फिर जो है मुता मैरिज हुई है तो उस केस में एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड बताया गया है इस्लामिक लॉ में, उसके अंदर वो दूसरी शादी नहीं कर सकती, जिससे कि ये पता लगाया जा सके कि उस वो जो है अपने प्रीवियस पति के द्वारा कहीं प्रेग्नेंट तो नहीं हो गई है। और अगर उस टाइम पे उसकी प्रेगनेंसी सामने आती है तो वो बच्चा जो है, जो उसका पति मर चुका है उसके द्वारा या फिर उसके पति की डेथ हो चुकी है उसके द्वारा, ये सब चीजें पैटर्निटी को पता लगाने के लिए स्पेसिफिक टाइम दिया जाता है। और ये भी समझा जाता है कि अगर कोई भी महिला है तो वो जो है अपने शादी को टूटने के बाद, चाहे वो डेथ की वजह से टूटे चाहे डाइवोर्स की वजह से टूटे, वो जो है पूरी तरीके से क्या करेगी, एक रेस्ट लेगी जिससे कि उसका मेंटल स्टेटस ठीक हो सके और इस पीरियड के बाद वो दूसरी मैरिज करने के लिए पूरी तरीके से एलिजिबल होती है। और यहां पर हमको एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी देखनी है कि अगर कोई भी महिला IDDAT पीरियड के दौरान मैरिज करती है तो इसका पूरा कॉन्सेप्ट जो है मैरिज वाले लेक्चर नंबर फाइव में मैंने आपको बताया था कि वॉइड होगी, कब इरेगुलर होगी, क्या शिया मानेंगे, कब सुन्नी मानेंगे। तो आप इसकी कब वॉइड मैरिज मानी जाएगी, कब वैलिड मानी जाएगी, तो ये सारी चीजें जाकर लेक्चर नंबर फाइव में देख सकते हैं। यूट्यूब पर जाना है, प्लेलिस्ट में जाकर इस्लामिक लॉ की सीरीज सर्च करनी है, वहां पर सारे लेक्चर मोहम्मदन लॉ के पड़े हुए हैं। तो एक वुमेन को एक स्पेसिफिक टाइम बताया गया है कि अगर उसके पति की डेथ हो जा रही है तो इस पीरियड, इस चीज को ऑब्जर्व करने के लिए कि वो कहीं प्रेग्नेंट तो नहीं है। दूसरा, अगर उसने अपने पति से डाइवोर्स ले लिया है उस केस में वो कहीं प्रेग्नेंट तो नहीं है, पैटर्निटी ऑफ एनी चाइल्ड को पता करने के लिए उस पीरियड में वो शादी नहीं कर सकती। उसके बाद वो शादी कर सकती है, जिससे शादी करती है तब कोई बच्चा जन्म लेता है तो वो उसका बच्चा माना जाता है। जैसा कि आप सभी को पता है कि मोहम्मदन लॉ को हम जो है अकील अहमद नामक बुक से कंप्लीट कर रहे हैं और इसी के थ्रू सारे कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये बुक आपके Family Law टू के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है, जो कि बहुत ज़्यादा वेरियस कॉलेजेस में और वेरियस इंस्टीट्यूट्स में आपको देखने को मिलती है personal law, family law two, Mohammedan law को पढ़ाए जाने के लिए। क्लियर? आगे चलते हैं। अगर आपको सेशन की पीडीएफ चाहिए या फिर इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप Apurva Sharma StudyIQ Judiciary के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, यहाँ पर सारे नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, StudyIQ Judiciary के फाउंडेशन बैच जो स्टार्ट हो रहा है बारह तारीख से, उसमें कैसे एडमिशन लेना है, क्या क्या फीचर्स हैं, कोई भी डाउट आ रहा है मुझसे जो है बात करनी है, डायरेक्ट Apurva Sharma 252 के इस इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करिए, यहाँ पे आपकी मुझसे जो है हर एक डिस्कशन होती रहती है। लाइव फाउंडेशन बैच जो कि प्रीलिम से लेके इंटरव्यू तक का पूरा गाइडेंस प्रोग्राम है, 12 महीने में इस कोर्स को आपको कंप्लीट कराया जाएगा और इसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की सारी गाइडेंस प्रोग्राम मिलेगी, मेंटर्स मिलेंगे, हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, 15 स्टेट्स के प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज मिलेगी, 15 स्टेट्स के ही लोकल लॉज रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको 1100 से ज़्यादा घंटे लाइव टीचरों के साथ बैठकर पढ़ना होगा। डेली बेसिस पर दो क्लास होंगी, क्लासेस के बाद आपको एमसीक्यूज दिए जाएंगे जिससे आप समझ सकें कि आपकी क्लास कैसी गई है, कितना आपने पढ़ लिया, किस तरीके के क्वेश्चन प्रीलिम्स में उस टॉपिक से आते हैं। 12 जून से स्टार्ट हो रहा है, एडमिशन ओपन कर दिए गए हैं। चालीस हजार का ये बैच है, लेकिन जब मेरे नाम के तीन अक्षर आप लगा लेते हो ए पी यू, जैसे ही ए पी यू का कोड इस्तेमाल करते हैं चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको ये बैच देखने को मिलता है। बैच को परचेज कैसे करना है we will discuss in the end of this lecture. सबसे पहले इस्लामिक लॉ में जो IDDAT का पीरियड है वो होता क्या है और क्यों हम IDDAT को जो है पढ़ते हैं। तो इस्लामिक लॉ में पैटर्निटी को डिसाइड करने के लिए, पेरेंटेज को डिसाइड करने के लिए कि अगर कोई भी बच्चा जन्म लेता है तुरंत किसी की डेथ के बाद या फिर किसी के डाइवोर्स के बाद, तो उसका फादर किसको बोला जाएगा, यही इस्लामिक लॉ का मेन पीरियड है। और IDDAT पीरियड का बेसिक मतलब ये भी है कि एक महिला जो कि किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड से अलग हो चुकी है, उसको मेंटली और फिजिकली अपने आप को दोबारा से रिवैप करने के लिए एक टाइम पीरियड दिया गया है, उस टाइम पीरियड में वो रिवैप कर सकती है। सबसे पहले अगर हम बात करें व्हाट इज IDDAT, तो iddat is an Islamic concept that refers to the period of waiting that follows the dissolution of a marriage. It is a mandatory waiting period which during the woman cannot remarry. The purpose of the iddat is to ensure the woman is not pregnant before entering into a new marriage. यही बेसिक प्रिंसिपल है और यही बेसिक प्रिंसिपल हमारे IDDAT के कॉन्सेप्ट को Muslim Law में या फिर मोहम्मदन लॉ में जन्म देता है कि अगर कोई महिला अपने पति से किसी भी तरीके से अलग हुई है, डाइवोर्स के थ्रू, डेथ के थ्रू या फिर अदर कंडीशंस पे, तो एक टाइम पीरियड उसको रखा जाएगा। उस टाइम पीरियड में वो जो है पूरी तरीके से मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स उसके आते रहते हैं और उसको ये नहीं पता लगता है कि वो प्रेग्नेंट हो चुकी है, तो उस टाइम पीरियड के बाद हम ये मानेंगे कि पुराने पति से कोई भी बच्चे ने जन्म नहीं लिया है और उसके बाद वो दूसरे व्यक्ति से शादी कर सकती है। In Islamic law duration of iddat varies depends upon the circumstances of the divorce. अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि अगर हम बात करें IDDAT की इस्लामिक लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वेरियस पीरियड बताए गए हैं, अलग-अलग तरीके की कंडीशंस हमें बताई गई हैं। सबसे पहले the iddat period is three menstruation cycle if the husband is one to file a divorce. ठीक, अगर डाइवोर्स हो रहा है तो थ्री मेंस्ट्रुएशन साइकिल वुमेन का IDDAT पीरियड रहने वाला है। दूसरा, the iddat period is three menstruation cycle और the three lunar month whichever is longer if the wife is one who is file for divorce. अगर वाइफ फाइल कर रही है तो जो उसकी थ्री मेंस्ट्रुएशन साइकिल है, और अगर मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स नहीं आ रही हैं तो इस केसेस में जो तीन महीने three lunar month, lunar month मतलब देखा जाता है हिजरी कैलेंडर के हिसाब से और 29.5 डेज का एक महीना यहाँ पर हम IDDAT पीरियड के लिए हिजरी कैलेंडर के अकॉर्डिंग इसको देखते हैं, इनको हम ल्यूनर मंथ मानते हैं। तो ये तो हो गया। अब इसको ऑब्जर्व करने की रिक्वायरमेंट क्या है, सबसे पहले ये जानिए। IDDAT is a period during which a Muslim wife is not allowed to remarry, adorn, beautify herself and serve other restriction are attached. क्या कह रहे हैं कि अगर यहाँ पर देखें कि मेन मोटिव क्या है, मेन मोटिव है कि वो जो है रीमैरी नहीं कर सकती, अडोन, ब्यूटीफाई नहीं कर सकती अपने आप को कुछ टाइम पीरियड के लिए जो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं। The main reason behind observing this period is to ascertain whether the woman is pregnant और not, since four and half month is enough to determine the pregnancy of a woman. ठीक, तो यहाँ पर चार साढ़े चार महीने का एक गैप देखने को मिलता है जहाँ पर यह डिटरमाइन किया जाता है कि वो वुमेन प्रेग्नेंट है या फिर नहीं। Islamic scholar consider this is to be a period wherein a Muslim woman gets time to mourn the death of the husband and also insulted her from many criticism which might be inflicted upon her on the account of marrying too quickly after the husband death. ठीक, एक महिला जल्दी से अपने हस्बैंड के डेथ के बाद उससे रिकवर होने से पहले शादी ना करे, इस वजह से भी जो हमें मेन ऑब्जेक्ट यहाँ पर देखने को मिलता है। अब हमें IDDAT के बारे में समझना है तो सबसे पहले हम समझते हैं कि अगर किसी के पति की डेथ हो गई है तो इस केसेस में किस तरीके से उसको IDDAT पीरियड को ऑब्जर्व करना होगा। दो तरीके के IDDAT हमें जो है मेजरली दिखाई देते हैं। पहला होता है डेथ IDDAT, जब किसी भी महिला के पति की डेथ हो गई है। दूसरा होता है डाइवोर्स, डाइवोर्स IDDAT. ठीक, तो इन दोनों IDDAT में अलग-अलग टाइम पीरियड है और अलग-अलग सिचुएशन बताई गई है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं IDDAT फॉर विडो, ठीक, यहाँ पर हस्बैंड की डेथ हो गई है तो उसकी क्या कंडीशंस हैं, उसको कितने दिन का कंपलसरी IDDAT पीरियड फॉलो करना होगा। तो जब भी कोई भी वुमेन के पति की डेथ हो रही है तो डेथ में तो एक फिक्स है 4 मंथ 10 डेज का डेथ IDDAT का डाइवोर्स रखा गया है, डेथ IDDAT का पीरियड रखा गया है। ठीक, तो अगर किसी भी महिला के पति की डेथ होती है तो उसको इस्लामिक लॉ के अकॉर्डिंग 4 महीने 10 दिन का IDDAT पीरियड तो फॉलो करना ही करना है। Clear? The direction within the Quran regarding waiting period for a widow is, यहां पर उसके पति की डेथ हो रही है तो कुरान में ये चीजें स्पेसिफाई की गई हैं। सबसे पहले she has to observe the period of iddat for 4 month and 10 days. During the period she is not allowed to remarry another man. ठीक, तो यहां पर ये बेसिक फंडा कुरान से निकल कर आ रहा है, जहां पे आपको देखने को मिल रहा है कि 4 महीने 10 दिन का जो टाइम पीरियड है वो डेथ IDDAT, मतलब जहां पर किसी भी महिला, मुस्लिम महिला के पति की डेथ हो रही है, इसको फॉलो करना ही करना पड़ेगा और इस दौरान वो किसी से शादी भी नहीं कर सकती। दूसरा, a person may be declare his intention to marrying the widow in a social acceptance manner और he is may kept such intention to himself, yet he should not make a secret commitment of marriage with the widow. और इस केस में अगर कोई भी इंसान किसी भी विडो से रीमैरी करना चाहता है तो उसको ये सारी चीजें ध्यान में रखनी होंगी कि चार महीने दस दिन तक वो मैरी नहीं कर सकता, और अगर वो IDDAT पीरियड के दौरान मैरिज कर रहा है तो वो सारी मैरिज जो है वॉइड डिक्लेयर कर दी जाएंगी। क्लियर? ये चीज हमने फिफ्थ लेक्चर में भी डिस्कस की थी। मूविंग अहेड, IDDAT फॉर डाइवोर्स फीमेल। अगर किसी भी महिला का डाइवोर्स हो रहा है तो कुरान के प्रोस्पेक्टिव से देखें तो जो सबसे पहले अगर उस महिला को मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स आ रहे हैं तो इस केस में थ्री मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स, कितना? थ्री मेंस्ट्रुएशन साइकिल उसको जो है क्या करना पड़ेगा, थ्री मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स तक अपना IDDAT पीरियड को फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन डाइवोर्स के केस में अगर महिला के मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स आ ही नहीं रहे हैं तो इस केस में उसको जो थ्री ल्यूनर मंथ है, कितना? थ्री ल्यूनर मंथ मतलब हिजरी कैलेंडर के हिसाब से साढ़े उनतीस डेज का एक महीना, इतने दिन का जो है IDDAT फॉलो करना होता है। क्लियर? तो ये कब है? जब डाइवोर्स लिया गया है किसी भी हस्बैंड के द्वारा उसकी वाइफ से, तो उस केस में the waiting period for a menstruation women is three monthly periods, monthly periods या फिर थ्री मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स, तीन बार उसके जो है मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स आ गए तो उसका IDDAT पीरियड ओवर हो जाएगा। दूसरा, waiting period for non menstruating women is three lunar month. Lunar month जो है उनतीस पॉइंट फाइव डेज हिजरी कैलेंडर के हिसाब से निकाला जाता है, और अगर मेंस्ट्रुएशन नहीं है वुमेन्स का उस केस में हमको ये बात बताई गई है। क्लियर? तो ये हो गया हमारा डाइवोर्स वुमेन का, डाइवोर्स फीमेल का IDDAT पीरियड। इसके बाद हम आते हैं अपने तीसरे पॉइंट पर, और तीसरा पॉइंट है हमारा प्रेग्नेंट वुमेन के IDDAT पीरियड को लेकर। तो अगर आप बात करोगे IDDAT ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि प्रेग्नेंट वुमेन के IDDAT पर जब तक उनकी प्रेगनेंसी है तब तक, जब तक प्रेगनेंसी के बाद वो बच्चे को बर्थ नहीं दे देती तब तक ये पीरियड जो है क्या खत्म नहीं होता। दूसरा, या तो उनकी जो प्रेगनेंसी है उसका टर्मिनेशन नहीं हो जाता। क्लियर? तो ये दो कंडीशन प्रेग्नेंट वुमेन के लिए बताई गई हैं। अगर ऐसी सिचुएशन है कि किसी भी प्रेग्नेंट महिला का डाइवोर्स हो गया है या फिर किसी के पति की डेथ हो गई है, तो इस केस में उसकी जो IDDAT पीरियड है वो कब तक चलेगी कि जब तक वो प्रेग्नेंट महिला बच्चे को जन्म नहीं दे देती या फिर जो उसकी प्रेगनेंसी है वो टर्मिनेट नहीं हो जाती तब तक IDDAT पीरियड उसका चलता रहेगा। The waiting period for a pregnant woman is still the time of delivery of a newborn baby. A Muslim woman cannot marry during the pregnancy but only after the delivery. Clear? तो जा यहां पर क्या समझाया गया कि अगर प्रेग्नेंट वुमेन की बात करें तो जब तक उसका नया बच्चा जन्म नहीं ले लेता तब तक IDDAT पीरियड कंटिन्यू रहेगा, या फिर उसके प्रेगनेंसी का टर्मिनेशन, उसका बच्चा खत्म नहीं हो जाता तब तक वो IDDAT पीरियड कंटिन्यू रहेगा, और इस IDDAT पीरियड में कोई भी मुस्लिम लेडी शादी नहीं कर सकती है। क्लियर? स्टार्ट कब होगा IDDAT पीरियड? ये तीन कंडीशन बताई मैंने आपको, जिस दिन से पार्टीज का अगर डेथ का केस है तो सपोज करिए कि एच एंड डब्ल्यू एक साथ रहते थे, एक दिन अचानक से जो है, अचानक से एच का एक्सीडेंट होता है और एच जो है इसी दिन इसकी डेथ हो जाती है। तो वाइफ का जिस दिन से डेथ हुई है उस दिन के बाद चार महीने, फोर मंथ्स टेन डेज का IDDAT पीरियड स्टार्ट होने वाला है। इतनी बात आई होप क्लियर हो गई। ऐसे ही जिस दिन से, ये तो एक एग्जाम्पल हो गया, दूसरा एग्जाम्पल जिस दिन से डाइवोर्स की अगर बात करें तो जिस दिन से डाइवोर्स फाइनल हुआ है और पार्टीज ने अपना अलग-अलग रहना शुरू कर दिया है उस दिन से IDDAT पीरियड शुरू हो जाएगा। क्लियर? तो ये दोनों हमारे कमिश्मेंट के टाइम है। The period of iddat commences from the actual death of the husband और the date of divorce as the case may be if due to certain circumstances the wife was not informed about the death of the husband or was not aware for the same, she would be required to wait only for the remaining period of the iddat. जहां पर किसी भी सर्कमस्टांसेस से वाइफ को नहीं बताया गया है कि उसके पति की डेथ हो चुकी है और उसको सपोज करिए यहां पर डेथ हुई लेकिन इसकी बीवी को अभी नहीं बताया गया है और एक महीने बाद या फिर तीन महीने बाद या फिर दो महीने बाद मान लीजिए उसकी बीवी को इन्फॉर्म किया गया, ठीक, कि आपके पति की डेथ तो जो है दो महीने पहले ही हो चुकी है, तो इस केस में उसको जो है बचे हुए दो महीने टू मंथ्स टेन डेज का IDDAT पीरियड को ऑब्जर्व करना होगा। ये यहां पर हमको समझाया गया है। Moving ahead, if the period of iddat ended for a Muslim woman and she did not know about the death, she need to be observe iddat. Clear? तो ये चीज आपको कमिश्मेंट के रेस्पेक्ट में मैंने बता दी। मूविंग अहेड, अब बात करते हैं मुता मैरिज के कॉन्सेप्ट में IDDAT की। ठीक, तो मुता मैरिज का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया सिर्फ और सिर्फ शियाज लॉज के अकॉर्डिंग एप्लीकेबल होता है। ये टेम्पररी फॉर्म ऑफ मैरिज होती है, यहाँ पर सेक्सुअल प्लेजर को एंजॉय करने के लिए ये मैरिजेस की जाती हैं। तो अगर कोई भी मुता मैरिज के अकॉर्डिंग महिला का IDDAT पीरियड ऑब्जर्व करने का जो टाइम होने वाला है, अगर वो मेंसुरेशन साइकिल्स के अंदर आती है तो उसकी जो टू मेंसुरेशन साइकिल्स होने वाली हैं वो उसको मुता में IDDAT पीरियड को ऑब्जर्व करना होता है। दूसरा, अगर हम बात करें जहां पर लेडी के मेंसुरेशन साइकिल्स नहीं आते हैं तो इस केस में टोटल 45 डेज का IDDAT पीरियड उसको जो है फॉलो करना होगा। और तीसरा, अगर कोई भी प्रेग्नेंट मुता मैरिज की लेडी है तो उस जब तक बच्चे को जन्म नहीं दे देती या फिर उसकी जो है टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, उसका बच्चा जब तक टर्मिनेट नहीं हो जाता तब तक जो है क्या, तब तक मुता मैरिज में इस तरीके से हमें IDDAT पीरियड देखने को मिलता है। ये उस टाइम की बात है जिस टाइम पर पति जिंदा है और वो दोनों सेपरेट हो रहे हैं, ठीक। लेकिन अगर हम बात करें मुता मैरिज के अकॉर्डिंग ही डेथ IDDAT की, अगर पति की और हस्बैंड की डेथ हो गई है मुता मैरिज के अंदर भी, तब उस लेडी को क्या करना होगा, सेम डेथ IDDAT फॉलो करना होगा जो कि नॉर्मल इस्लामिक लॉ के कुरान, कुरान नामक होली बुक में प्रिस्क्राइब किया गया है, जो कितना है चार मंथ चार मंथ टेन डेज आपका ये रहने वाला है। क्लियर? तो यहां पर आपको देखने को मिलता है कि अगर इस्लामिक लॉ के अकॉर्डिंग मुता मैरिज हुई है तो उसमें टू मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स, अगर मेंस्ट्रुएशन नहीं आ रहे हैं तो 45 दिन का टाइम पीरियड होगा। ये प्रीलिम्स में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो पूछे जाते हैं। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर मुता मैरिज की वाइफ प्रेग्नेंट है तो टिल दी बर्थ और टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। अगर डेथ हो चुकी है हस्बैंड की तो मुता मैरिज की वाइफ को भी चार महीने दस दिन का IDDAT पूरा फॉलो करना होता है। क्लियर? तो ये थी हमारी आज की क्लास और आज हमने जो है इस्लामिक लॉ के कॉन्सेप्ट से जितने भी IDDAT पीरियड होते हैं वो सारे चीज डिस्कस किया है। लास्टली लाइफ फाउंडेशन बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है 12 जून 2023 से। इसके डिटेल मेरे जो है स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे। अब आपको इसको एनरोल करना है, परचेज करना है तो किस तरीके से कर सकते हैं मैं ये आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं। सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल पर, टाइप करना होगा StudyIQ Judiciary. जैसे ही आप StudyIQ Judiciary टाइप करेंगे, ओरिजिनल वेबसाइट पर विजिट करिएगा, वहां पर आपको देखने को मिलेगा लाइफ फाउंडेशन बैच, प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी सिर्फ और सिर्फ बारह महीने में। आप इस पर जब क्लिक करते हैं तो चालीस हजार का कोर्स है, बाय नाउ का ऑप्शन दिखा रहा है। ऑफर अवेलेबल में आपको एक प्रोमो कोड डालना है, जैसे आप स्विगी और जोमेटो पर कोई भी ऑफ लेने के लिए या फिर फ्लिपकार्ट और अमेजॉन पर कोई भी लेने के लिए कोई प्रोमो कोड डालते हो, वैसे ही आपको मेरे नाम के तीन अक्षर, चाहे कैप्स लॉक में चाहे स्मॉल में, किसी में भी डाल देना। और यहां पर आपको StudyIQ Judiciary का लाइफ फाउंडेशन बैच चौबीस महीने की वैलिडिटी के साथ चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में मिलेगा। इसको आप में बारह महीने में पूरा कोर्स कंप्लीट, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू का पूरा कोर्स कंप्लीट कराया जाएगा। ग्यारह सौ से ज्यादा घंटे की लाइव क्लासेस देखने को मिलेंगी, मेंटर्स प्रोवाइड किए जाएंगे जो आपको हर एक प्रोस्पेक्टिव में कैसे टाइम टेबल बनाना है, कैसे तैयारी करनी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही, प्रीलिम्स को कैसे अप्रोच करें, आपका बिहार स्टेट है तो जीएस के लिए क्या अप्रोच रखनी है, हर चीज में आपको हेल्प करने वाले हैं आपके मेंटर्स। मेंस के लिए हैंड रिटन नोट्स खुद ही क्लास की तरफ से आपको क्लास खत्म होते ही बनवा कर दिए जाएंगे। प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज आपको जैसे ही कोई स्टेट आया करेगा लाइव में आप प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज सारी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो भी बच्चे लाइफ फाउंडेशन बैच के हमारे मेंस को क्वालिफाई करेंगे किसी भी स्टेट का, उन्हें StudyIQ Judiciary के हेडक्वार्टर बुलाकर मॉक इंटरव्यूज कंडक्ट कराए जाएंगे। उसके बाद वो अपना मेंस देने जा सकते हैं और मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। इसमें आपको क्लास नोट्स, फिफ्टीन स्टेट्स के लोकल लॉ, बाकी इंग्लिश हिंदी की क्लासेस, जीएस का legal as well as current affairs का मटेरियल, सब कुछ होल एंड सोल कंपाइलेशन है जो आपको प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की सारी तैयारी कराता है।
और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप StudyIQ के अदर किसी कोर्सेज में अपने आप को एनरोल करना चाहते हैं, चाहे वो हमारे महापैक हो, judiciary के Pre + Mains का बैच हो या स्टेट स्पेसिफिक कोर्सेज हो जो आपको हर एक स्टेट के रिकॉर्डेड फॉर्म में दिए जाते हैं, तो इन सारे कोर्सेज में भी मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए आप मेरा कोर्स APU, मेरे नाम के 3 अक्षर यूज कीजिएगा और मैक्सिमम डिस्काउंट इसमें आपको मिल जाएगा। अगर आप क्लैट या फिर अदर लॉ एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो क्लैट का कोर्स भी StudyIQ द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, आप उसमें भी APU का कोड इस्तेमाल करो और मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ अपने क्लैट की प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना स्टार्ट कर दो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस्लामिक लॉ में हमने अब जो है यहाँ पर आपके साथ डिस्कस किया है सारा का सारा डिटेल IDDAT period के रेस्पेक्ट में। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपके लिए इस्लामिक लॉ के एक अच्छे कॉन्सेप्ट को लेकर आऊंगा, जहां पर हम डिस्कस करेंगे कि कैसे इस्लामिक लॉ में मेंटेनेंस पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग कब दिया जा सकता है और कैसे हम सीआरपीसी में कोई भी महिला जाकर मेंटेनेंस ले सकती है या नहीं। अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए या फिर मुझसे कोई सवाल है तो Apurva Sharma StudyIQ Judiciary Telegram group पर ज्वाइन हो जाइए। Apurva Sharma 252 के टेलीग्राम ग्रुप पे भी आप मुझे ज्वाइन कर, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और यहाँ पर अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching.